नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप पर Tech News के इस एपिसोड में तो आएए देखते हैं क्या है आज सुबर तक युटेक दुनिया की सबसे बड़ी ख़बरे हैं तो दोस्तों पहली ख़बर जो है वो माइक्रो मैक्स की तरफ से माइक्रो मैक्स ने अपना कैनोस 2 लांच कर दिया है 11,999 रुपए में और मतलब भी वो खरीद नहीं सकते है आप उसके लिए प्री रेजिस्टर सुरू की आप रेजिस्टर कर दीजिए बाद में वो फोन आपको मिलेगा और इस फोन की जो USP है जो मुख फीचर्स में उने बताएं वो बताएं कार्णिग गोरिला ग्लास 5 और इसके लाओं Android Nougat 7.0 तो इससे आप अंताले लगा सकते हैं कि इस फोन में और क्या होगा कि उन्होंने में फीचर्स यह बताएं है कि उसमें Android Nougat है और इसके लाओं कार्णिग गोरिला ग्लास 5 है 12,000 के इस फोन में आपको मिलती है 5 इंच की HD स्क्रीन 720P और जो प्रोस्टर इसका है वो MediaTek का को 6737 रखा है मतलब बहुत वेकार प्रोस्टर है इस रेंज में और इसके अलावां 3 GB की उन्होंने RAM रखी है 16 GB की इंटरनल में और 3 GB की RAM जो है वो भी DDR3 RAM है हाला कि जो internal memory 16 GB की उसे आप बढ़ा सकते है 64 GB तक है micro SD card से इसके लाव 3050 mAh की बैटरी रखी है अगर आप कैमरे की बात करें तो 13 MP का back camera है जिसमें आपको F2.0 का aperture मिल जाता है जो कि 5 MP का front camera है और software से कुछ नहोंने पताया है कि software से वो के effect बनेगा जो भी बने इस रेंज मे 12,000 रुपय में इस phone का बिल्कुल कोई मतलब नहीं है आप अगर online जाएं खरीदने तो इससे कई गुना अच्छे phones मिलेगे Redmi Note 4 आपको 12,000 में इससे बहुत अच्छा मिल जाएगा इसका double performance आपको देगा जबकि अगर आप offline भी खरीदना चाहे तो इससे कम में आप 9,000 में आप live के phones खरीद लेजिए अगर आप इंडिया के phones खरीदना चाहते हैं offline market में तो आप live के phones खरीद लेजिए इससे 2,000,000 में भी आपको बहुत अच्छे phones उसके मिल जाएंगी इससे ज़्यादा अच्छे मतलब और इसमें Snapdragon का आपको processor मिल जाएगा अगली ख़बर इभी द मिलेगा आपको front पे आपको glass रहता है मानले ये back पे भी आपको glass ही मिलेगा हालां कि dual camera setup उसकी तरह नहीं मिलेगा जबकि features की बात करें तो 5.2 inch की आपको full HD screen मिल जाती है 4 GB के RAM मिल जाता है 400 GB की internal memory मिल जाती है इसके लाँ 120 GB ते भी से आप expand कर सकते हैं micro SD card support इसमें दिया हु और बैटरी इसकी जो होती ही जारे मेज की दिय हुई है और अगर camera की बात करें इसके तो back camera जो है वो 12 MP क्या है F2.2 aperture हालां कि है बहुत अच्छा camera नहीं लग रहा है कि F2.2 aperture उसमें है और 2.0 रहता तो ज्यादा अच्छा रहता और हालां कि BSI CMOS sensor है जो कि low light में आच्छी image काम आता है लेकिन फिर भी अगर F2.0 रहता तो ज्यादा अच्छा रहता तो ज्यादा अच्छा रहता क्योंकि front camera के आप बात करें तो आठ MP का wide angle camera है और back camera जो आप career camera उसमें आपको manual mode मिल जाता है जिसमें आप खुद settings को tweak कर सकते हैं अगली ख़़र दोस्तों एक leak है Xiaomi की तरफ से यह leak है आपको बैने बताया था पहले के टेफ नीज में कि Xiaomi का एक tweet आया था कि वो इंडिया में Redmi phone को लांच करने वाला भी उसकी date आज सामने आ रहे ही कि 16 माई को लांच हो सकता है जबकि Amazon ने जो है उसका एक teaser भी लांच कर दिया है कि वो साथ Amazon exclusive हो सिफ Amazon पह मिले और अगर बात करें इस leak की तो Xiaomi ने कुछ invites भेजे हैं मीडिया invites भेजे हैं वो 16 माई को एक event रख रहा है निव डेली में तो यह उमीद है हाना कि ख़बर पहले भी आरे कि वो अगले हप्ते लांच कर सकता है पर 16 माई की date से यह लगभा पक्ती हो गई कि वो 16 माई को ही लां निका जा रहा है कि apple के आने वाले phone का back casing है उसकी तो यह उमीद की जा रही है कि यह साथ apple iphone SE जो उसने small variant निकाला था उसका मतलब छोटा 5 factor वाला तो उसको वो उसका अगला version launch करने वाला है क्योंकि उसके launch हुए बहुत दिन हो गये लेकिन कोई उसका अगला version निकला नहीं जो iPhone 7 है और iPhone SE दोनों में जो है आपको horizontal camera और लेडी lights मिलते हैं अगरे लेडी light लेकिन इसमें vertical है setup उपर camera और नीचे लेडी light हो सकती है अगली ख़बर दोस्तों इंडिया से है एक survey हुए साथ राज्यों में जहां सबसे ज़्यादा mobile phone सो smart phone सो गरे यूज किये जाते हैं ज वेस्ट बंगाल उतर प्रदेश और करनाटा को गरे इन सब जगों पे तो इस तरह के साथ राज्यों में हुए है survey तो इसमें ये बात निकल के आई कि इंडिया का सबसे premium smartphone जो माना जा रहा है वो iPhone 5S है और ऐसा silence लिए हो सकता है क्योंकि लोग Apple के logo को ही बहुत premium मानते है Apple क फोन हाथ में वही premium बात लगती है और iPhone 5S चुकि launch में कई साल हो गया है तो उसका प्राइस इसकी बहुत कम है बीस हजार खारा जार इसी तरह वह बिखता रहता है तो उसको लोग ज्यादा खरीते है और Apple को हाथ में लेक चलते है और बोलते है premium बिल्कुल Apple है ये phone चाहे उस ख़बर दोस्तों Moto की तरफ से एक leak है कि Moto का जो C और C प्लस है जो बहुत low end low budget का phone होने वाला है और इसके लिए उपर मैंने एक वीडियो बनाया मुछे नहीं लगता हो सही कर रहा है Moto और यहाँ उपर आपको मैं cards में दे दूँगा i button पे आप click कीजिएगा और आपको मिल एक कुछ processor होगा जो Moto C है उसमें और 3D phone होगा और यह हो सकता है 5000 के अंदर हो Redmi 4A से डख कर देने के लिए C plus जो है वो उस range में रहे लेकिन उसमें भी बहुत अच्छी specifications नहीं आई है जाह तक leaks सामने आई है अगली इसके पर दोस्तों Nokia का जो 310 है उसके बहुत दिन सुस्ती खबर आ रहे है कि अब जो है विकना सुरू हो जाएगा अब UK में जो है लिष्ट हो जाएगा अब मार्केट में आ जाएगा अब अमेरिकाम आ जाएगा लेकिन वो कहीं अभी तक नहीं आया हाला कि HMP Global कुछ दिन पाले यह भी tweet किया कि वो ship होना सुरू हो चुका है लेकिन किसी को नहीं पता चला कि वो ship कहा हो रहा है किस जगह पर अभी खबर आ रहे है कि 24 मई से वो UK में बिखना सुरू हो जाएगा मार्केट में आ जाएगा आप उसे ले सकते हैं वहां online या offline जोहां भी आए वो इसके अलावा 26 मई को जर्मनी और 5 उन को Belgium और नीदर लैंड में लांच होगा बिखने लगेगा मतलब तो एक तरह से यूरोप में पहले लांच होगा और इसकी rates की भी काफी leaks आ रहे हैं उसकी पकी खबर आएगी तो आपको बता हम पहले मैं कई बाता चुका हूँ उसकी 50 यूरो फिर 60 यूरो कई तरह की leaks आ रही है तो अभी देखता है वहाँ लांच होता है किस तरह से फोन पाफार्म करता है दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने आपको टेक्निट में बताया था कि Google इस सा तीन पिक्सल फोन्स लांच कर सकता है जो leaks आई है तो तीसरा जो फोन था उसका कोडनेम था ताइमन तो उस ताइमन का जो है Geekbench पे 1.9 गी आज पे आपका कोर प्रोस्टर था तो एक तरह से फ्लेक्सिप प्रोस्टर तो नहीं होगा तो कि फ्लेक्सिप इस तरह का कोई प्रोस्टर नहीं है और यह उमीद की जारी PSA 625 हो और यह एक मिड रेंज वर फोन हो हाला कि Google का मिड रेंजर है तो वह 25-30,000 से उपर ह होगा दोस्तों अगर आप Facebook चलाते हैं तो उस पर आपने देखा होगा कि बहुत सारे एड आते रहते हैं उस पर आपके जो है Home Page पे और कई तरह के ऐसे एड्स होते हैं जो मतलब बहुत बिसगाइडिंग होते हैं जैसे कि इतने पैसे कमाल साथ तरीके पैसे कमाने किया 10 व हरोसा नहीं होता और जब आप क्लिक करके उन पर जाते हैं तो आपको समझ नहीं आता कि यहां तरीक्या कहां है वो प्रोडक्ट कहां है आपको एड्स ही एड्स नजर आते हैं पूरे उस वेबसाइट पर पूरे अड़र्टाइजमेंट से भरी रहती है और वो मतलब आपक को टिम्ट करते हैं कि आप वहाँ क्लिक करें वहां भी इसी तरह के एड्स होते हैं अब क्लिक करेंगों तु इंको पैसा मिलेगा जहां जिस वेबसाइट पहूंच जाएंग उनको पैसा देता इस तरह से तो फेस्बूच जो है इन सब को रोक लगाने वाला है इन सब पर पर दोस्तों इंडिया से ही है बहुत दिन उस खबर आ रही थी हालांकि कि फ्लिप कार्ट को एक्वायर करने वाला है और हो सकता है यह बहुत जल्द हो जाए क्योंकि साथ बोर्ड का अप्रूवल मिल चुका है लेकिन अभी एक और खबर आ रही है कि पेटीम जो है वो फ्री चार्ज को एक क्वायर कर सकता है तो एक तरह से मतलब ऑनलाइन मार्केट खुड़ा था जब बहुत सारी चोटी-चोटी कंपनियां आए थी और जैसे-जैसे कोई कंपनी बड़ी होती गई कोई चोटी रह गई तो बड़ी कंपनी चोटी वाले को नि खुलिएगा अगर आप नहीं सब्सक्राइब किया है तो वीडियो के नीचे यहां आपको मिल जाएगा सब्सक्राइब बटन उसे आप ट्लिक कर लिजिएगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और हमारे आने वाले वीडियो को मिलते रहेंगे लगातार इसके अला आप ही मैं स्क्रीन तो कुछ और वीडियो देखे जा रहा हूं यहाँ पर आप इन्हें जरूर देखिएगा आपको जरूर पसंद आएंगे तो उमीद है हम बिलेंगे ऐसे ही किसी अन्द वीडियो में या कहें अगले वीडियो में चैनल का आप सब्सक्राइब कर दीएगा तब तक के लिए नमस्कार और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद